Audio Jungle.
Hello everyone, welcome to Many Smiles. Friends and students, क्या आप SSC, Bank, CDS, NDA या स्टेनोग्राफर की तैयारी कर रहे हो? क्या आपको इंग्लिश में चीजें याद करनी पड़ रही हैं? क्या आपको ग्रामर्स या वोकैब सेक्शन या idioms and phrases आपको याद करना पड़ रहा है? तो घबराए नहीं, मैनी स्माइल्स के पास है, Rohit Sir के पास है आपके सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। मैं आपको सारी चीजें ना तो याद करने दूंगा ना तो रटना रट्टा मारने दूंगा। सारी चीजें मैं आपको लॉजिकली समझाऊंगा, जैसे आप मैथ्स को या फिजिक्स केमिस्ट्री को समझते हो, बिल्कुल वैसे। तो घबराए नहीं, आप मेरे साथ बने रहें। हम मिलते हैं अपने टॉपिक पे। Come to the point. तो फ्रेंड, हम आते हैं अपने इडियम पे। हमारा फर्स्ट इडियम है क्लिंच द इशू। क्या है? क्लिंच द इशू, इसका मीनिंग है मुद्दे को हल करना। अब देखिए इसका मीनिंग मुद्दे को हल करना कैसे आया। क्लिंच मीन्स क्या होता है? तय करना। क्या की क्या करना? तय करना। अब इशू मतलब होता है मुद्दा, यानी मुद्दे को, मुद्दा क्या था उसने तय कर दिया, यानी क्या था मुद्दा, मुद्दा क्या था क्या नहीं था, ये सब बात तय हो गया, क्लिंच हो गया, हल हो गया। तो बताइए अगर मुद्दा क्या था ये बात तय हो गया तो मुद्दे को हल हो गया, मुद्दे का हल हो गया कि नहीं हो गया? मुद्दे का हल निकल गया, हल हो गया। तो ये बोला मुद्दे को हल करना, मुद्दे को हल करना, वही क्लिंच द इशू मतलब इसका एक कंक्लूजन निकल जाना, किसी भी मुद्दे का कंक्लूजन निकल जाना, वही क्लिंच करना मतलब होता है। यानी क्लिंच द इशू, इशू में मुद्दा, और क्लिंच करना मतलब उसका कंक्लूजन निकालना, हल कर देना, वही है मुद्दे को हल करना। तो यहाँ से हमारा मीनिंग आ गया। हमारा नेक्स्ट इडियम क्या है? हमारा नेक्स्ट इडियम है क्लोज सेव या क्लोज, हाँ क्लोज कॉल है ना, या क्लोज सेव। अब देखिए क्लोज कॉल मीन्स क्या होता है? देखिए क्लोज मीन्स क्या होता है? काफ़ी नज़दीक से। और कॉल मीन्स क्या होता है? बुलाना। यहाँ से ले सकते हैं कि काफ़ी नज़दीक, बुलावा आ गया था लेकिन काफ़ी नज़दीक से बच गया। और यहाँ मिला क्लोज सेव मतलब काफ़ी नज़दीक से बच गया। देखिए सेव मीन्स क्या होता है? बचना। और क्लोज मीन्स काफ़ी नज़दीक से। आपने सुना होगा क्लोजअप फोटो लेते हैं, क्लोजअप लेते हैं, तो क्लोजअप मतलब होता है काफ़ी नज़दीक से, हाँ। और सेव मतलब होता है बचना, सेव मतलब बचना, सेव हो जाना, है ना। तो क्लोज सेव मतलब क्या होता है? बचना। और यहाँ पे बोला दुर्घटना से बाल बाल बचना। देखिए अगर बोले काफ़ी नज़दीक से, काफ़ी नज़दीक से बचा, तो बताइए दुर्घटना से बाल बाल बचे कि नहीं बचा वो, ठीक है। और लगभग बुलावा आ ही गया था, कॉल आ गया था, लेकिन वो काफ़ी नज़दीक से बच गया, मतलब वही बात हो गया, दुर्घटना से बाल बाल बचना। दुर्घटना लीजिए कि आप देखिए, मान लीजिए कि आप किसी रास्ते से जा रहे हो और बहुत क्लोज, बहुत नज़दीक से कोई ट्रक निकल गया हो, तो बताइए आप बाल बाल बचे कि नहीं बचे? आप सेव हुए, बाल बाल सेव हुए आप, मतलब बहुत क्लोज से आप सेव हुए, बाल बाल बच गए। यहाँ से मीनिंग आ गया। हमारा नेक्स्ट इडियम क्या है? हमारा नेक्स्ट इडियम है क्लोज द बुक ऑन, देखिए क्या बोल रहा है, क्लोज द बुक ऑन। जो बुक कभी ऑन था, जो बुक कभी ऑन था, अब वो क्लोज हो गया। अब इसी चीज़ को कोर्ट या अदालत के सेंस में लीजिए, समझिएगा बात को। बोल रहा है क्लोज हो गया वह बुक जो बुक ऑन था, मतलब कार्यवाही जो है वो जांच बंद कर दिया कि नहीं कर दिया। अगर कोई कार्यवाही चल रहा था, कोई बुक उस कार्यवाही के प्रति, उस, उस एक्ट के प्रति जो कार्यवाही था, जो कार्यवाही का किताब खुला हुआ था, पहले बुक ऑन था, अब वो बंद हो गया। तो देखिए आया कि नहीं मीनिंग आया, कार्यवाही या जांच को बंद कर देना। कोर्ट के हिसाब से लीजिए, क्लोज द बुक ऑन, जो बुक ऑन था ना वो बुक, वो केस बंद हो गया, मतलब जांच या कार्यवाही बंद हो गया। आ गया आंसर यहाँ पे, ठीक है। हमारा नेक्स्ट इडियम क्या है? हमारा नेक्स्ट इडियम है cock and bull story. Cock and bull story मतलब है झूठ की, झूठी या मनगढ़ंत कहानी। अब देखिए इसमें नहीं आया। आपने कभी कॉक यानी मुर्गा और सांड, बुल में होता है सांड, सांड की कहानी कभी सुना है आपने? नहीं सुना। अब कोई अपनी आपने मुर्गा मुर्गी कहानी सुने होंगे, ये गोनू झा का बैल भी सुना होगा कहानी, बहुत सारी कहानी, हाथी और चींटी कहानी है, और चूहे खरगोशी कहानी है, और चूहे और चूटी, खरगोश और कछुए की कहानी है, बहुत सारी कहानी है। लेकिन कभी आपने कॉक मतलब मुर्गा और सांड की कहानी नहीं सुनी। अब अगर कोई व्यक्ति का सुन कहानी सुना रहा है, मतलब कैसी कहानी है वो? वो झूठी कहानी है, वो मनगढ़ंत कहानी है, ठीक है। वही से मीनिंग बता आपको निकालना है। मैं फिर से बता रहा हूँ, आपको कहीं बाहर से वर्ड नहीं आएंगे, आपको इसी के अंदर से वर्ड को निकाल के इसके मीनिंग पे जाना है, और मीनिंग से जो सेंस निकलता है उस सेंस के बिहाफ पे, उस सेंस के मदद से आपको ये आंसर पे आना होगा। हाँ, और इस तरीके से आपको आ जाएगा कि कॉक एंड बुल स्टोरी है भाई, ऐसा स्टोरी मैंने सुना ही नहीं, ये अपने मन, मतलब ये झूठी मूठी कहानी सुना रहा होगा, ये मनगढ़ंत कहानी सुना रहा है। हाँ, और यहाँ से मीनिंग आ जाएगा, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट इडियम क्या है? हमारा नेक्स्ट इडियम है कॉक श्योर। कॉक श्योर। अब मतलब देखिए क्या हो रहा है, ज़रूरत से अधिक विश्वास करना। अब देखिए मीनिंग कैसे आया, ज़रूरत से अधिक विश्वास करना, कॉक श्योर है। अब देखिए अगर कोई बोल रहा है कि मुर्गा अगर बोल रहा है तभी दिन होगा, सुबह सुबह मुर्गा बोलता है, पता है हम सबको, सुबह सुबह मुर्गा बोलता है। अब अगर सुबह मुर्गा बोलता है, हम जैसे हम जानते हैं कि सुबह सुबह होता है तो सुबह सुबह चार बजे मुर्गा बोलना स्टार्ट करता है गाँव में। अब अगर हम ये ले लें कि यार मुर्गा बोलता है तभी सुबह, सुबह होती है। देखिए अगर मैं बोल रहा हूँ कि मुर्गा बोलता है ना तभी तभी सुबह होती है, हम इसी बात पे श्योर कर रहे हैं। अब बताइए अगर हम ऐसा मानते हैं कि मुर्गा बोलता है तभी सुबह सुबह होता है, तो देखिए हम ज़रूरत से अधिक विश्वास कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। हम सब जानते हैं कि सुबह होता है तो मुर्गा बोलता है, गांव में मुर्गा बोलता है, कुकड़ू कू बोलता है, सुबह सुबह मुर्गा बोलता है। लेकिन अगर हम ऐसा मान लें कि मुर्गा बोलता है तभी सुबह होता है, तो बताइए हम ज़रूरत से अधिक विश्वास कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं मुर्गा पे।
बस वही है कॉक श्योर, मतलब ये कॉक पे श्योर हो रहा है कि भाई अभी कहाँ बोला मुर्गा, मुर्गा बोलेगा तब तो सुबह होगा, मतलब कुछ जरूरत से अधिक ये विश्वास कर रहा है। यहाँ से मीनिंग आया कॉक श्योर, क्या मीनिंग आया? तो ये रहा हमारा आज का इडियम। आप मुझे बताना ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो मुझे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ, हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए आप खुश रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें और अपने exams के लिए बहुत मेहनत करें। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए।
सो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा तो एक लाइक तो बनता है। So give me a thumbs up. अपने एक दोस्तों से शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई एडवाइस है मेरे लिए, तो मुझे कमेंट में जरूर बताएं। मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। So thank you, thank you very much for watching this video.